Hey guys, my name is Sandeep Kalchan and welcome to my channel Tishu Green Planet. So दोस्तों आज की जो वीडियो है वो मैं घर पे बनाने जा रहा हूँ। काफ़ी टाइम से हर वीकेंड पे मैं बाहर जाता था नर्सरीज़ को कवर करने, लेकिन अभी दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू लग गया है बिकॉज ऑफ कोरोना के जो केसेस बढ़ गए हैं। तो उसके लिए आज मैं जितने भी मेरे घर के प्लांट्स हैं उनको मेंटेन करता हूँ। थोड़े से वो बेचारे माइंड कर रहे हैं क्योंकि मैं उन पर ध्यान नहीं दे पा रहा था। सो, आज की जो बारी है वो है जेड प्लांट्स की, क्योंकि आपको पता होगा दोस्तों जेड मेरा हमेशा से ही फेवरेट रहा है, लो मेंटेनेंस प्लांट है। तो मैंने इसकी बोनसाइज काफ़ी सारी बनाई थी बीच में, तो कुछ मैंने अपने फ्रेंड्स को भी दे दी थी। तो आज जो है वो मैं जेड के जितने भी प्लांट्स हैं उनको मेंटेन करने के साथ साथ उनकी बोनसाइज को मैं थिक करने का आपको बताऊंगा। सो गाइज ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट्स होते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छी बात इन प्लांट्स की ये है, जेड प्लांट्स की ये है कि ये एयर क्वालिटी को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करते हैं। रात में कार्बन डाइऑक्साइड को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करते हैं। तो और अगर आप अगर मैं बात करूं जो एशियन कंट्रीज़ हैं, जो हमारी एशियन कंट्रीज़ हैं जैसे इंडिया, चाइना और साउथ कोरिया, ये जो ये कंट्रीज़ हैं, ये कंट्रीज़ इन प्लांट्स को प्रॉस्पेरिटी के लिए मनी अट्रैक्टेड प्लांट्स बहुत बोलते हैं, मानते हैं इसको। और इससे मतलब जैसे मैंने बताया कि प्रॉस्पेरिटी घर में बनती है, तो एक प्लांट तो आपके पास भी बनता है, अगर है तो लगा लीजिए, नहीं है तो ले लीजिए। ये प्लांट जो है ये एक, एक छोटी सी लीव से, एक छोटी सी स्टेम से भी प्रोपोगेट हो सकते हैं, लग सकते हैं आराम से। सो, काफ़ी लोगों की ना अब रिक्वेस्ट आती है कि क्या जेड को हम इंडोर रख सकते हैं। मैं बोलूँगा कि आप रख सकते हो, बट फॉर टाइम बीइंग, किसी को दिखाने के लिए, घर में आपके कोई गेस्ट आए हैं तो आप थोड़ा सा रख दे दिखाने के लिए। लेकिन जेड प्लांट जो है वो आउटडोर प्लांट है, इसे फुल सनलाइट चाहिए। सो दोस्तों मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसे फुल सनलाइट चाहिए। पानी इसे आप हल्का रखिए, विंटर्स में तो कोशिश कीजिए कि बहुत ही कम दीजिए, एक दो दिन में, दो दिन में, तीन दिन में एक बार देंगे तो बिल्कुल चलेगा। सो, दोस्तों मिट्टी की बात करूँ तो जेड प्लांट को मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन्ड चाहिए होती है। वेल ड्रेन्ड से मेरा मतलब इसमें पानी बहुत ज़्यादा रुके ना, जमा ना हो, आपने डाला और पानी साथ के साथ में निकल गया। क्योंकि जेड प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी पसंद नहीं है, तो मिट्टी भी आप उसको वेल ड्रेन बनाइए। वेल ड्रेन में आप अगर चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ी सी आप सैंड मिला सकते हैं, जो रिवर सैंड्स वगैरह होती है वो थोड़ा सा पानी को जल्दी रुकने नहीं देती है। आप कोकोपीट वगैरह यूज़ ना करिए, क्योंकि कोकोपीट थोड़ा मॉइस्चर को होल्ड करता है। जहाँ मॉइस्चर होल्ड होगा तो थोड़ा सा ये जो प्लांट है ये माइंड करेगा। सो, अगर बात करूँ फर्टिलाइज़र्स की, सो फर्टिलाइज़र्स इसे बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। जैसे मैंने बताया था कि लो मेंटेनेंस प्लांट है। आप फिर भी अगर चाहते हैं कि आपका प्लांट थोड़ा सा हेल्दी रहे या फिर अगर मुरझा रहा है, कोई दिक्कत है, तो पंद्रह बीस दिन महीने बाद आप छोटा सा काम कर सकते हैं, हल्की सी गुड़ाई करने के बाद में इसमें आप थोड़ी सी कंपोस्ट डाल दीजिए। आपके पास में नॉर्मल जो केंचुए वाली खाद है वो डाल सकते हैं, नीम खली डाल सकते हैं, या फिर आपके पास में बोन मील है वो डाल सकते हैं। ये हर जगह नर्सरीज में अवेलेबल है, पचास साठ रुपये किलो मिल जाती है नीम खली और बोन मील। हल्का फुल्का डाल के ऊपर से पानी डाल दीजिए तो आपका काम बिल्कुल चलेगा। सो, दोस्तों अभी जो ये वाला प्लांट है, अगर आप ये वाला देखते हैं Bonsai जो था, ये बहुत अच्छा है। आ, बस थोड़ी सी मुझे इसकी प्रूनिंग, पिंचिंग और थोड़ी सी कटिंग करनी पड़ेगी। अब अगर आप देखते हैं तो एक स्टेम ये जा रहा है, एक स्टेम ये जा रहा है, ये दोनों सेम डायरेक्शंस में जा रही हैं। तो Bonsai का हमेशा एक फॉर्मूला होता है, दो स्टेम्स एक डायरेक्शन में नहीं जानी चाहिए, थोड़ी सी अच्छी नहीं लगती है। हालांकि ये थोड़ी सी बड़ी थिक है, लेकिन मुझे इसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ, बिल्कुल इसकी स्टार्टिंग से। तो ये अब देखेंगे तो ये थोड़ा सा थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। अब ये मुझे फ्रंट है, ये इसका ये फ्रंट है। तो और दूसरा रूल होता है कि फ्रंट को हमेशा क्लियर करना होता है, फ्रंट आपका थोड़ा सा विजिबल होना चाहिए। तो अब अगर देखते हैं तो मेरे को ये वाली जो स्टेम है ये थोड़ी सी इसमें फ्रंट में बीच में आ रही है, तो मैं इसको भी कट कर देता हूँ। और कोई भी स्टेम, कोई भी स्टेम्स बहुत ज़्यादा मतलब ऊंची नहीं होनी चाहिए, एक परफेक्ट शेप होनी चाहिए जैसे हम ट्री की होती है। तो जो बड़ी बड़ी जो स्टेम्स है मैं उनको हल्का हल्का मैं कट कर देता हूँ सबसे पहले, और फिर उसके अकॉर्डिंग फिर मैं नेक्स्ट स्टेप लेता हूँ। सो अगर आप देखते हैं एक दो तीन चार, ये सारी की सारी छोटी छोटी स्टेम्स हैं, ये एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं जो आ, बहुत अच्छी नहीं लगेंगी। तो मैं थोड़ा सा इनको कट कर देता हूँ, जिससे मेरा जो थोड़ा फ्रंट है वो थोड़ा सा और अच्छा विजिबल हो जाए। सो, दोस्तों ये ये जो है ये मेरा सबसे पहला Bonsai था जो मैंने बनाया था, और जो इसकी लीव्स जो बची थी वो सब की सब मैंने इसमें लगा दी थी, जो मेरी स्टेम्स बची थी। आज देखिए कितनी बड़ी बड़ी हो गई हैं और ये हैंगिंग में इतनी अच्छी लगती है देखने में। ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी हो गई। ये मैंने जो भी मेरी स्टेम्स कटी थी मैंने इसमें लगा दी थी, प्रोपोगेट बहुत आराम से होती है। ये मेरा फर्स्ट Bonsai था। तो दोस्तों अगर आप आप इस वाले Bonsai को देखते हैं तो थोड़ा सा मैंने इसको नीचे दबा दिया था। आइडली क्या होता है, जब भी आप Bonsai बनाओ तो जो थोड़ी सी जो मेन ट्रंक होती है वो थोड़ी सी विजिबल होनी चाहिए। तो कुछ इश्यूज हुए थे इस प्लांट में, थोड़ा सा माइंड कर रहा था तो मुझे इसको थोड़ा दबाना पड़ा इसकी रूट्स को। सो जो ये पॉट है, ये पॉट सेरामिक का है, लेकिन ये <laughs> अगर बात करूँ तो ये Bonsai के लिए नहीं है। Bonsai के लिए इस टाइप की ट्रेज वगैरह छोटी वाली जो पॉट्स होते हैं ये यूज़ यूज़फुल होते हैं, क्योंकि इसमें इनकी थिकनेस दिखती है। तो मैं आज आपको एक रिपोर्ट करके भी दिखाता हूँ कि कैसे इसकी रिपोर्टिंग हम कर सकते हैं।
सो आप देखते हैं इसकी रूट्स बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में। मैं कोशिश करूँगा कि मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करके लगाऊँ, क्योंकि इसमें इसकी थिकनेस दिख नहीं पा रही थी। एंड दोस्तों मैं मिट्टी की बात कर रहा था, मिट्टी देखिए, ये मिट्टी जो है ये बिल्कुल वेल ड्रेन्ड है। आप देखिए कितनी सॉफ्ट है। ये मैंने इसकी इसकी मिट्टी बनाई थी Bonsai के लिए, आपको भी ऐसे ही बनाना है। इसमें देखो इसमें सैंड वगैरह मिक्स है, थोड़ी सी मैंने इसमें कंपोस्ट भी डाली थी। ऐसी ही मिट्टी आपको इसके अंदर बनानी है। और दोस्तों मैं कोई भी इसके रूट्स हर्ट नहीं करूँगा, कट नहीं करूँगा रूट्स को। अगर हर्ट करता हूँ तो माइंड कर सकती है, तो इनको एज इट इज़ हम कोशिश करेंगे कि हम इसको एज इट इज़ लगाएंगे। सो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सो जो पॉट में जो होल्स थे, मैंने उनको होल्स को थोड़ा सा पत्थर से कवर कर दिया है। अब मैं ये वाली सेम सॉइल इसमें एक बार यूज़ करता हूँ एंड मैं थोड़ा सा इसमें कोशिश करूँगा कि मैं इसमें थोड़ी सी कंपोस्ट वगैरह भी शुरू में और नीम खली वगैरह का भी इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि अभी शुरुआत में थोड़ा सा इसको ज़रूरी होगा कि एक बार थोड़ा सा पकड़ बन जाए और शुरुआत में थोड़ा सा फर्टिलाइज़र अगर हम देते हैं तो ये थोड़ा सा अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। ये देखिए, ये ये है बोन मील। मैं थोड़ी सी इसको मिट्टी को बिल्कुल दबा रहा हूँ, आप देखते हैं तो, जिससे थोड़ा इसकी जो एक्स्ट्रा एयर वगैरह होगी मिट्टी में वो सब निकल जाए। बस मैं इतना रख रहा हूँ ताकि वो स्टैंड हो पाए और बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं भर रहा हूँ। तो दोस्तों काफ़ी दिनों का जो मेरा पेंडिंग काम था वो आज पूरा हो गया। मैंने काफ़ी हद तक प्रूनिंग कर दी है, पिंचिंग कर दी है, थोड़ी सी जो ट्रंक्स नहीं दिख रही थी जिसको आज मैंने रीपॉटिंग भी कर दिया है। तो धीरे धीरे करके आगे मैं कोशिश करूँगा कि मैं इनको रेगुलर इन पे मतलब मेंटेनेंस में इनकी करता रहूँ। सो क्योंकि मेरे को जेड प्लांट हमेशा से मेरे बहुत प्यारे रहे हैं। सो, अगर दोस्तों आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपको कुछ भी क्वेरीज है, आपको कोई भी डाउट है जेड प्लांट को लेके, आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं जेड में तो आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकता हूँ। काफ़ी प्लांट्स में या फिर कई चीज़ों में मुझे भी शायद लर्निंग चाहिए होती है, बट हाँ जेड में मुझे बहुत अच्छी नॉलेज है, मुझ मैं आपको शायद मैं शेयर कर सकता हूँ। सो दोस्तों तब तक देखते रहिए Tishu Green Planet. एंड दोस्तों ध्यान रखिए अपना, कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं दिल्ली में और ऑल ओवर इंडिया। सो आप अपना ध्यान रखिए और अपने प्यारे और अपने दोस्तों का भी। Thank you.